माँ कहती है, पेड़ रात में सोते हैं। तो पेड़ क्या करते हैं दिन भर? हम्माल हम्माली करता है, मजूर मजूरी, अफसर अफसरी करता है, बाबू बाबूगिरी और रात को थककर सोता है। पेड़ पेड़ क्या करता है दिन भर? यह बहुचर्चित कविता है नई कविता के समर्थ कवि श्री राजेश जोशी जी की। समकालीन रचनाकारों में विशिष्ट स्थान है राजेश जोशी जी का। राजेश जोशी का जन्म 18 जुलाई सन 1946 को नरसिंहगढ़, मध्य प्रदेश में हुआ। आपने जीव विज्ञान में एमएससी और समाजशास्त्र विषय से एमए किया। इसके बाद सीधे आप पत्रकारिता में आ गए और पत्रकारिता को आपने मिशन की तरह लिया। कुछ साल आपने पत्रकारिता करने के बाद शिक्षकीय जीवन में आ गए और कई सालों तक शिक्षकीय जीवन व्यतीत किया। फिर स्वतंत्र लेखन को ही आपने अपने जीवन का लक्ष्य बनाया। श्री राजेश जोशी बहुमुखी प्रतिभा संपन्न रचनाकार हैं। उन्होंने साहित्य की अनेक विधाओं में कलम चलाकर कीर्तिमान स्थापित किया है। उन्होंने कविता, कहानी, नाटक, अनुवाद, आलोचना आदि अनेक विधाओं पर बहुत महत्वपूर्ण का कार्य करके हिंदी साहित्य के भंडार को भरने का प्रणम्य प्रयास किया है। आपके कविता संग्रह हैं एक दिन बोलेंगे पेड़, मिट्टी का चेहरा, दो पंक्तियों के बीच, समर गाथा। इसके बाद आपके जो कहानी संकलन बहुत प्रसिद्ध हैं, सोमवार और अन्य कहानियाँ, कपिल का पेड़। आपने नाटक भी लिखे हैं। नाटकों में जो सबसे प्रसिद्ध नाटक हैं, जादू जंगल, अच्छे आदमी, टंकारा का गाना, और आपने अनुवाद भी किया है। जहां एक और आपने मायकोवस्की की कविताओं का अनुवाद पतलून पहना आदमी, वहीं दूसरी ओर भरतिहर की कविताओं का भी अनुवाद किया है, धरती का कल्पतरु।
आलोचना, एक कवि की नोटबुक। और इसके अतिरिक्त अनेकानेक अनेकानेक निबंध, टिप्पणियाँ, कहानियाँ विभिन्न स्तरीय पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित होती रहीं। आपकी बहुमुखी प्रतिभा और साहित्य के प्रदेय को देखकर आपको साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया। मुक्तिबोध पुरस्कार, श्रीकांत वर्मा स्मृति पुरस्कार, पहल सम्मान और मध्य प्रदेश द्वारा शिखर सम्मान। इस तरह से राजेश जोशी अनेक अलंकरणों से अलंकृत रचनाकार हैं। श्री राजेश जोशी नई कविता के उत्कृष्ट कवि माने जाते हैं। बच्चों, यह नई कविता क्या है? आपने हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ा होगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास को चार भागों में विभाजित किया है। पहला है आदिकाल, जिसे वीरगाथा काल भी कहते हैं, संवत 1050 से 1375 तक। इसमें अगर सन में देखें तो नौ सौ तिरानवे ईस्वी से 1318 ईस्वी तक। और वीरगाथा काल में सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य और जैन साहित्य लिखे गए। दूसरा आता है पूर्व मध्यकाल, जिसे हम भक्तिकाल भी कहते हैं। ये 1375 संवत से 1700 तक है। और सन में देखें तो 1318 से लेकर के और ये 1643 तक है। इसमें दो धाराएं थीं भक्तिकाल में बच्चों, निर्गुण और सगुण। निर्गुण काव्य धारा में दो धाराएं थीं, ज्ञान मार्गी और प्रेम मार्गी। ज्ञान मार्गी के जो प्रमुख कवि हैं वो संत कबीर थे और प्रेम मार्गी के जो प्रमुख कवि हैं मलिक मोहम्मद जायसी। सगुण काव्य धारा में दो धाराएं थीं, एक राम काव्य धारा और एक कृष्ण काव्य धारा। राम काव्य धारा के जो प्रमुख कवि हैं गोस्वामी तुलसीदास जी हैं और जो कृष्ण काव्य धारा है उसके प्रमुख कवि महाकवि सूरदास हैं। इसके बाद उत्तर मध्यकाल आता है, जिसे रीतकाल भी कहा जाता है। ये 1700 से 1900 संवत तक। इसमें अगर सन में देखें तो 1643 से लेकर के ये 1843 तक।
इसमें तीन तरह की काव्य धाराएँ थी, रीतिबद्ध, रीतिमुक्त और रीति सिद्ध। इसके बाद बच्चों आता है आधुनिक काल। आधुनिक काल संवत 1900 से चलकर अब तक चल रहा है और सन में देखें तो 1843 से अब तक ये चल ही रहा है। और आधुनिक काल के अनेक रूप हैं। जैसे पहला है भारतेंदु युग, सन अठारह सौ अड़सठ से सन 1900 तक। दूसरा है द्विवेदी युग, ये महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के नाम से चला, सन 1900 से 1920 तक। इसके बाद बच्चों आता है छायावाद। छायावाद जो है सन 1920 से लेकर के 1935 तक। इसके बाद आता है प्रगतिवाद। प्रगतिवाद जो है 1936 से लेकर के 1943 तक चला। इसके बाद प्रयोगवाद 1943 से 1950 तक। इसके बाद आती है नई कविता, अकविता, समकालीन कविता, गीत, नवगीत, गजल, विभिन्न धाराएं कविता की। आ, मतलब 1950 के बाद जिसे साठोत्तरी कविता भी कहा गया, विभिन्न रूप आए और निरंतर कविता जो है आगे की ओर बढ़ती जा रही है। अब हमारे जो श्री राजेश जोशी हैं, ये किस काल के कवि हैं? आधुनिक काल के, समकालीन कविता के सशक्त हस्ताक्षर माने जाते हैं। समकालीन कवियों में जैसे सुदामा प्रसाद पांडे धूमिल, इनकी संसद से सड़क तक और कल सुनना मुझे बहुत अच्छा काव्य ग्रंथ है। इसके बाद राजकमल चौधरी, विनोद कुमार शुक्ल, अशोक वाजपेयी, अरुण कमल, केदारनाथ सिंह, आलोक धनवा, चंद्रकांत देवताले, प्रतिभा खेतान, प्रभा खेतान, मंगलेश डबराल, स्नेहमयी चौधरी और कुमार अंबुज आदि अनेक रचनाकारों ने समकालीन कविता के क्षेत्र में कीर्तिमान स्थापित किया है और अनेक जो रचनाकार हैं वो निरंतर लिख रहे हैं, सारस्वत साधना कर रहे हैं। अभी जो समकालीन कविता है इसकी विशेषता क्या है? आधुनिक कविता के विकास में नई चेतना लाना समकालीन कवियों का प्रमुख काम रहा। नई भावभूमि, नई संवेदना, और सामाजिक यथार्थ, समाज का सटीक और यथार्थ चित्र समकालीन कवियों ने हमारे सामने प्रस्तुत किया है। सपाट बयानी, इनकी जो भाषा है, सीधे संत कबीर की तरह सीधे सीधे कह जाना। सपाट बयानी के साथ राजनीति एवं व्यंग्य और सामाजिक हिस्सेदारी, ये समकालीन कवियों की सबसे बड़ी विशेषता है। और राजेश जोशी भी उन्हीं समकालीन कवियों में से एक हैं। अब आइए समझते हैं श्री राजेश जोशी की कविता बच्चे काम पर जा रहे हैं। राजेश जोशी जी ने जो कविता लिखी है, जो आपके पाठ्यक्रम में है, बच्चे काम पर जा रहे हैं। राजेश जोशी की कविता यह जो बच्चे काम पर जा रहे हैं, उनके काव्य संग्रह नेपथ्य में हंसी से ली गई है। श्री राजेश जोशी की कविता बच्चे काम पर जा रहे हैं, ये आर्थिक विषमता, अधिकारों के उल्लंघन एवं बाल श्रम के प्रति असंवेदनशीलता की ओर हमारा ध्यान आकर्षित करती है। आइए हम कविता का प्रथम काव्यांश देखें। कोहरे से ढकी सड़क पर बच्चे काम पर जा रहे हैं। कोहरे से ढकी सड़क पर बच्चे काम पर जा रहे हैं। सुबह सुबह बच्चे काम पर जा रहे हैं। हमारे समय की सबसे भयानक पंक्ति है यह। भयानक है, इसे विवरण की तरह लिखा जाना लिखा जाना चाहिए। इसे सवाल की तरह लिखा जाना चाहिए, इसे सवाल की तरह। काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे? बच्चों को काम पर जाते हुए देखकर कवि द्वारा ध्यानाकर्षण कराया गया है, जनमानस का ध्यान आकृष्ट किया है रचनाकार ने। बच्चे काम पर जा रहे हैं। छोटे छोटे बच्चे क्या काम पर जाने लायक हैं? प्रगतिशील युग में प्रातःकाल कोहरे से युक्त वातावरण में बच्चों को काम पर जाते हुए देखकर कवि उनके अंधकार में जीवन की कल्पना कर चिंतित हो उठता है। जो खेल नहीं रहे हैं, जो पढ़ नहीं रहे हैं, जो ज्ञानार्जन नहीं कर रहे हैं, जो शिक्षित नहीं हो रहे हैं, होना चाहिए इस अवस्था में, इस उम्र में। लेकिन ये बच्चे काम पर जा रहे हैं। कब जो है चिंतित हो उठता है। क्यों? भविष्य में की भयावह, वह चिंतित हो उठता है भविष्य की भयावह स्थिति को देखकर कि आने वाला कल कैसा होगा।
यदि बच्चों को शिक्षित न किया गया तो बाल श्रम को नहीं रोका गया तो कवि का मानना है कि आने वाला समय अत्यंत भयावह होगा। बच्चों को काम पर नहीं जाना चाहिए, उन्हें विद्यालय जाना चाहिए, पढ़ना लिखना चाहिए, ताकि उनका भविष्य उज्जवल हो सके। भयानक है इसे विवरण की तरह लिखा जाना, अर्थात बच्चे बाल श्रमिक बनकर जो जीवन यापन कर रहे हैं, जो बाल श्रमिक बन रहे हैं, केवल तथ्य की तरह लिख देने मात्र से या कहने मात्र से इस समस्या से छुटकारा नहीं मिल सकता, बल्कि समाज के समक्ष इसे प्रश्न के रूप में लिया जाना चाहिए। यह बहुत बड़ा प्रश्न है इस समाज के लिए, बहुत बड़ी चुनौती है जब तक इस समस्या का निदान नहीं हो जाता। बाल अपराध बढ़ता ही रहेगा। बच्चे काम पर क्यों जा रहे हैं, समाज के समक्ष बहुत बड़ा प्रश्न है। अब आइए देखते हैं इस कविता का दूसरा अंश। क्या अंतरिक्ष में गिर गई हैं सारी गेंदें? क्या अंतरिक्ष में गिर गई हैं सारी गेंदें? क्या दीमकों ने खा लिया है सारी रंग बिरंगी किताबों को? क्या काले पहाड़ के नीचे दब गए हैं सारे खिलौने? क्या किसी भूकंप में ढह गई है सारे मदरसों की इमारतें? क्या सारे मैदान, सारे बगीचे और घरों के आंगन खत्म हो गए हैं एकाएक? बहुत बड़ा सवाल उठाया है रचनाकार श्री राजेश जोशी ने। बच्चों को काम पर जाते हुए देखकर प्रश्न करता है कि बच्चों के खेलने की गेंद और अन्य खेल सामग्रियां क्या आकाश में विलीन हो गईं? क्या अंतरिक्ष में विलीन हो गईं? अंतरिक्ष उनको निगल गया, जिसके अभाव में बच्चे खेलने के बजाय मजदूरी करने जा रहे हैं, काम पर जा रहे हैं। क्या उनकी पुस्तकों को दीमकों ने खा लिया है? क्या उनकी सारी पुस्तकें समाप्त हो गई हैं? क्या सारे खिलौने भूस्खलन से पहाड़ों के नीचे दब गए हैं? बच्चे काम पर जा रहे हैं। या सारे विद्यालयों की दीवारें भूकंप आने से ढह गई हैं? या अचानक एकाएक खुले हुए खेल के मैदान, संपूर्ण बगीचे, संपूर्ण घरों के बड़े बड़े आंगन जहां बच्चे खेला करते थे, क्या सब समाप्त हो गए हैं जहां बच्चे खेला करें? तीसरा काव्यांश देखें।
तो फिर बचा ही है क्या इस दुनिया में? तो फिर बचा ही क्या है इस दुनिया में? कितना भयानक होता अगर ऐसा होता, भयानक है। लेकिन इससे भी ज़्यादा यह कि सारी चीज़ें हस्ब मामूल पर दुनिया की हजारों सड़कों से गुजरते हुए बच्चे, बहुत छोटे-छोटे बच्चे काम पर जा रहे हैं। काम पर जाते हुए बच्चों को देखकर भविष्य में उत्पन्न होने वाली भयावह स्थिति का वर्णन करते हुए कवि राजेश जोशी कहते हैं कि खेल के मैदान, घरों के बड़े-बड़े आंगन, बगीचे जहां पर बच्चे खेला करते थे, क्या सभी समाप्त हो गए? जिसके अभाव में बच्चे बचपन के सुखों से वंचित हैं, मजदूरी करने को मजबूर हैं। कितना भयानक दृश्य होगा जब बच्चे विद्यालय न जाकर, खेलने के लिए मैदान में न जाकर काम पर जाएंगे, बाल श्रमिक बन जाएंगे। बच्चे इस देश के भावी निर्माता बनेंगे, नागरिक बनेंगे कैसे? सारी चीजें हस्बे मामूल अर्थात यथावत है, ज्यों की त्यों हैं। फिर हजारों सड़कों पर बच्चे मजदूरी पर क्यों जा रहे हैं? क्या समाज की सारी संवेदनाएं समाप्त हो गई हैं? कवि इस कविता के माध्यम से संदेश दे रहा है कि हमें बाल श्रमिक को रोककर उनके उज्जवल भविष्य के लिए बच्चों को शिक्षित करना परम आवश्यक है। अब प्रश्न क्यों ये उठता है कि कवि ने ऐसा क्यों कहा कि भयानक है, इसे विवरण की तरह लिखा जाना चाहिए, इसे सवाल की तरह। कवि ने ऐसा इसलिए कहा कि गरीब परिवार वह समाज के उपेक्षित बच्चे जिनके माता-पिता उनकी पढ़ाई लिखाई को ध्यान में न रखते हुए उनसे मजदूरी करवाने के लिए गरीबों को पैसे का लालच देकर अमीर व्यक्ति द्वारा बाल श्रम करवाया जा रहा है। इसमें दो बातें आई। एक तो गरीब माता-पिता पैसों के लालच में उन्हें अमीर व्यक्तियों के यहाँ भेज देते हैं और अमीर व्यक्ति अपने कार्य को पूर्ण करने के लिए बच्चों का बाल श्रमिक के रूप में उपयोग करते हैं। इससे उनका जीवन सुखमय न होकर कष्टमय हो जाता है। इससे भयानक स्थिति उत्पन्न होती है। बच्चे काम पर जाते हैं क्यों? वह मात्र लिखने से इस समस्या से निजात नहीं पाया जा सकता, बल्कि समाज के समक्ष इसे प्रश्न के रूप में बच्चे काम पर क्यों जा रहे हैं, जब तक समस्या का निराकरण नहीं होगा बाल अपराध होता रहेगा। बाल अपराध रोकने के लिए अभियान चलाना परमावश्यक है।
अब एक प्रश्न और बनता है इसमें कि बच्चों के काम पर जाने से उनका बचपन किस तरह प्रभावित होता है। बच्चों के काम पर जाने से खेलने, पढ़ने, लिखने के लिए वो जा नहीं पाते तथा अन्य जो बचपन के आनंद है उनसे वो वंचित हो जाते हैं, उनकी हंसी गुम हो जाती है। बाल सुख क्या होता है, बचपन क्या होता है, वे बेचारे जानते भी नहीं, क्योंकि खेलने व पढ़ने के लिए उन्हें अवसर दिया ही नहीं जाता, उन्हें मजदूरी कराने हेतु भेज दिया जाता है। बच्चों के प्रति समाज भी उपेक्षापूर्ण व्यवहार करता है। अब सवाल ये उठता है कि बच्चों को काम पर जाना ही पड़ता है, क्या कारण हो सकते हैं? तो बच्चों को काम पर जाने के कुछ कारण हैं, जैसे जनसंख्या अधिक होने के कारण गरीब परिवार के बच्चे गरीबी के कारण नहीं पढ़ पा रहे हैं। दूसरा है अशिक्षित माता-पिता। अशिक्षित माता-पिता द्वारा शिक्षा के महत्व को न जानना, उस पर ध्यान न देना, उनके द्वारा बच्चे आज की महंगाई के कारण काम पर भेजे जाते हैं। किसी की मानसिकता एवं कुसंगति के कारण वे न पढ़कर काम में जाते हैं, क्योंकि पढ़ाई में उन्हें अनुशासित रहना होता है और वे परतंत्र रहना नहीं चाहते। कुछ बच्चों को समाज की उपेक्षा के कारण भी काम पर जाना पड़ता है। शासन ने इसके लिए संवैधानिक प्रावधान रखा है। संविधान के कुछ प्रावधान ऐसे हैं जो सीधे तौर पर बाल श्रम के लिए संबोधित हैं, जैसे अनुच्छेद 24, फैक्ट्रियों आदि में बाल श्रमिकों पर प्रतिबंध। 14 वर्ष से कम आयु का कोई भी बच्चा फैक्ट्री, खदान या अन्य खतरनाक कार्यस्थलों पर काम में नहीं लाया जाएगा। अब आइए इसी को देखें कि बाल श्रम निषेध अधिनियम क्या है। भारतीय संविधान में, कानून में बाल श्रम निषेध अधिनियम बनाया गया है और इसका पालन करना प्रत्येक व्यक्ति का, माँ-बाप का, जो पूंजीपति हैं, जो फैक्ट्रीज के मालिक हैं, इन सब का दायित्व बनता है कि वे बाल श्रम निषेध अधिनियम का पालन करें। बाल श्रम का मतलब ऐसे कार्य से है जिनके कार्य करने वाला व्यक्ति कानून द्वारा निर्धारित आयु सीमा से छोटा है। इस प्रथा को कई देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने शोषित करने वाली प्रथा माना है। इन्हीं बातों से संबंधित बाल श्रम निषेध एवं विनियम अधिनियम उन्नीस सौ छियासी लागू हुआ।
संविधान का अनुच्छेद 24 इससे संबंधित है। यह अधिनियम 14 साल की आयु से कम के बच्चों से काम कराना गैर कानूनी मानता है। साथ ही 18 साल से कम उम्र के बच्चों को कारखाने, खदानों में काम करने का निषेध करता है। इस नियम की कुछ सीमाएँ भी निर्धारित की गई हैं, जैसे पारिवारिक व्यवसायों में बच्चे स्कूल से वापस आकर गर्मी की छुट्टियाँ में काम कर सकते हैं। इसी तरह फ़िल्मों में बाल कलाकारों को काम करने की अनुमति है। खेल से जुड़ी गतिविधियों में भी वे सहभागिता निभा सकते हैं। इसी प्रकार 14 से 18 वर्ष की आयु के बच्चों को काम पर रखा जा सकता है, बशर्ते यह कार्य कार्यस्थल सूची में शामिल खतरनाक व्यवसाय या प्रक्रिया से न जुड़ा हो। इस नियम का उल्लंघन करने पर दंड का भी प्रावधान है। यदि कोई नागरिक इस कानून की अवमानना होते हुए देखता है तो वह उसकी शिकायत पुलिस, मजिस्ट्रेट से कर सकता है या बच्चों के अधिकारों पर काम करने वाली सामाजिक संस्थाओं के संज्ञान में ला सकता है। इस कानून का उल्लंघन करते हुए पकड़े जाने पर वारंट की गैर मौजूदगी में गिरफ्तारी या जाँच की जा सकती है। अपराध सिद्ध होने पर संबंधित व्यक्ति या मालिक को छः माह से दो साल तक की जेल और बीस हज़ार से पचास हज़ार रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। कितने का जुर्माना? बीस हज़ार से लेके पचास हज़ार रुपए तक का। यदि बच्चों के माता पिता भी व्यावसायिक उद्देश्य से निर्धारित आयु से कम उम्र के बच्चों द्वारा काम करवाते हैं तो इसकी अनुमति देते हैं तो उन्हें भी सजा दी जा सकती है। कानून उन्हें अपनी भूल सुधारने का अवसर देता है। इसे समाधान और समझौते की प्रक्रिया से सुलझाया जा सकता है। पर यदि वे माता पिता पुनः अपने बच्चों को निर्धारित आयु सीमा से पूर्व काम करवाते हैं तो उन्हें दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना हो सकता है। तो बच्चे काम पर जा रहे हैं। यह बच्चों के भविष्य को लेकर यह कविता बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करती है और जिसका समाधान भी देती है। समाधान, बच्चे बाल श्रमिक न बनने पाएँ, बच्चे विद्यालय जाएँ, पढ़ें लिखें, खेलें कूदें, उनका सर्वांगीण विकास हो, वे बचपन को जिएँ और बचपन क्या होता है इसे वो समझें।
तो श्री राजेश जोशी की यह रचना बच्चे काम पर जा रहे हैं, ये बच्चों के लिए, बाल श्रमिकों के लिए वरदान है। अब एक प्रश्न और उठता है कि बच्चे काम पर जा रहे हैं, कवि ने इस पंक्ति को हमारे समय की भयानक पंक्ति क्यों कहा है? इस प्रगतिशील युग में जबकि हम 21वीं सदी में चल रहे हैं, विज्ञान और तकनीकी ज्ञान में हम बहुत अग्रणी हो गए हैं। गरीब घर के बच्चे पढ़ाई या बचपन के खेलों के आनंद से वंचित रहकर उनसे मजदूरी करवाने के लिए विवश किया जाता है। तो इस 21वीं सदी पर और वैज्ञानिक और तकनीकी प्रगति पर एक प्रश्न चिन्ह बन जाता है। संविधान में 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों से काम करवाने वाला बाल अपराधी के अंतर्गत आता है। इसे बाल अपराध कहा जाता है। फिर भी गरीबी के कारण या उपेक्षित बच्चे मजदूरी करने जाते हैं, इससे उनका भविष्य अंधकार में होगा, यही भयावह स्थिति होगी। यदि बच्चों को काम पर जाने से नहीं रोका जाएगा तो ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण होगा, क्योंकि यही हमारे बच्चे कल के नागरिक होंगे और नागरिकों का शिक्षित होना परमावश्यक है। एक सवाल और उठता है कि मान लो सारे मैदान, बगीचे, घरों के आंगन सचमुच खत्म हो जाएं तो इससे हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? वास्तव में यदि सारे मैदान, बगीचे, घरों के आंगन सचमुच खत्म होने पर हमारे जीवन की बहुत ही भयावह स्थिति होगी, क्योंकि कोई भी खेल जैसे क्रिकेट है, फुटबॉल है, कबड्डी है आदि खेलने के लिए एक मैदान होता है। क्योंकि खेलने में हमारा शारीरिक एवं मानसिक व्यायाम होता है, मानसिक विकास होता है, वह नहीं हो पाएगा। बगीचे हरे भरे होते हैं, पर्यावरण को संतुलित बनाए रखने में सहयोग करते हैं, इसे स्वच्छ रखते हैं। हमारी जो जीवनोपयोगी ऑक्सीजन है, ये हमें पौधों से ही तो मिलती है।
बगीचे में प्रातःकाल भ्रमण करने से स्वच्छ हवा प्राप्त होती है, हम निरोग रहते हैं। स्वास्थ्य के लिए जो बहुत ही लाभदायक है तथा मन भी अपना प्रसन्न रहता है। घरों के आंगन के समाप्त होने पर हम घर में बैठकर धूप नहीं प्राप्त कर सकते, जिससे विटामिन डी नहीं प्राप्त होगी तथा छोटे बच्चे घरों के आंगन में ही खेलते रहते हैं, जिन्हें उन्हें खुली हवा और धूप प्राप्त होती थी, अब वो नहीं मिलेगी छोटे छोटे बच्चों को। इन्हें समाप्त होने पर बच्चों के लिए भी एक समस्या उत्पन्न हो सकती है। इसलिए घरों का घरों का जो आंगन है, जो खेल के मैदान हैं, जो बाग बगीचे हैं, इनका बना रहना परमावश्यक है।